तो दर्शकोर, चलिए अब हम बुलाते हैं दो छात्रों को, और उनसे पुछने कुछ चटपटे सवाब आप लोग का बहुत-बहुत सवगत हैं पेसिस के कायका ही नहीं, आप लोग अपना परीचाय हमारे दर्शकोर को दे दीजिए जी, मैं हूँ Tariqah, और मैं DMVB कौचिंग में पढ़ती हूँ और मैं IIT के तज्यारी करीँ हूँ ओके, और आप सर, मैं हूँ Anugor और मैं भी DMVB कोचिंग में पढ़ता हूँ और मेडिकल के तज्यारी करता हूँ वैसे यह DMVB की फॉलव्लं क्या है? अच्छा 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 जरा हमारे दर्शकों को यह बताईगे कि आप लोग किस स्कूल में पढ़ते हैं स्कूल का लाम तो नहीं मालूँ लेकिन कोचिंग वाले किसी भी स्कूल से एपेर करवा देते हैं और पैसे लेकर 94 से अबकी कैनिटी भी लेते हैं बापा को मालूम होगा इस्कूल का लाम वाओ अच्छा एक बत और बताईए कि आप लोग इस्कूल में ना पढ़कर कोचिंग में क्यों बढ़ते हैं इसका क्या वादा है अब क्यआ अब कि आन्स की वादे सीधे दिमाग में नहीं आती इन्हें कोचना पढ़ते तो इसे लिए कोचिंग बनाए जैसे कि दमाग में कोई चीज नहीं आते ही तो तीचर उसी अलग से दिमाग में ठूस्ते थे तो वो ठूसन कहलाइथा था बाद में जाकर वो ट्योसन बन गया प्यूशन के नाम से आंगा रहे वा आप तो भाषा विज्यां के बहुत पॉंचेवी विद्वान लगते हैं कैसे किस शब्द का जन हुआ यह सब जानते हैं अच्छा यह बताईए कि कि कोचिंग जाने के और क्या क्या फायदे हैं अच्छी इस्कूल में बहुत जादा डिस्प्लीन होता है वहां वाच्छाप नहीं यूज कर सकते हैं वहां फैस्बूक नहीं देख सकते हैं और कोचिंग में सब कुछ कर सकते हैं यह बात आप ऐसे ही का अल्हक जबसे बड़ा इड़ा एक के है है कि बढ़ा अपालब आश आयगे काशना है बाव दाता है बाव भाव डेक्टिंग काहना है वाव इसलिए कोचिंगा नाव आशियो अब ये बताईए कि आपको सबसे ज़्यादा खुशी कब होती है जब आपके एक्साम में अच्छे मास आते हैं या फिर नहीं नहीं जब मेरी सैस्पी पे सबसे ज़्यादा लाइकन कब होता है अब आपकोची में जब टॉप लड़किया मेरी गर्डफ्रेंड बंदी वैसे विचार तो काफी उच्छे हैं आप लोगों के अच्छा चलिए आप लोग हमारे दर्शकों को एक अच्छा सा गां गांके सुना दीजिए मैं तुछ से मिलने आई मंदिर जाने के बहाने मैं तुछ से मिलने आई मंदिर जाने के बहाने बाभुल से जुट बोली सफियों से जुट मैं तुछ से मिलने आई को जिंग जाने के बहाने अरे ओ ब्लूस इतना च्छा गाया कि मैं भी उस धुन में खो गया वैसे आप लोग का बहुत-बहुत धन्यवाद कि आप हमारे इस कालिकरम में आए और हमारे कालिकरम को चार चार लगाए उसकी शोभा बढ़ाई नमस्कार